हेलो दोस्तों, मैं जीत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो में देखेंगे प्रतिभा पर मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 विषय हिंदी विशिष्ट कक्षा पाँच खंड आ। साथ ही साथ अपन इसमें खंड वा को भी देखेंगे, तो आपको कहीं से अलग से देखने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अपन चलते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना नाम डाल लेना है, यहाँ पर आपके पिताजी का नाम और यहाँ पर शाला का नाम। यहाँ पर आपको अपनी कक्षा डाल लेनी है पाँच। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ से अपनी वर्कशीट प्रारंभ होती है, देखिए, ठीक है ना। इसके बाद प्रश्न को प्रश्न को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में सही विकल्प चुनकर लिखें। एक कहानी दी गई है एक, इसको पढ़कर आपको नीचे दिए गए विकल्पों को देखना है। जैसे सुगंध शब्द का विलोम है क्या? दुर्गंध। इसके बाद निर्वाह शब्द का अर्थ क्या है? व्यतीत करना। तो इस तरह अपन अपना आंसर देखते चलेंगे। अगला है, सच्चे दोस्त में कौन सी भावना होनी चाहिए? त्याग की। चंदन पलाश से हमने क्या सीखा? आपसी प्रेम करना। मार्ग शब्द का अर्थ क्या है? रास्ता। अगला क्वेश्चन है, निम्न में निम्न शब्दों में से बहुवचन शब्द कौन सा है? तो देखिए फूलों, ये बहुवचन शब्द है। पहरेदार शब्द में कौन सा प्रत्यय है? पा। मोर की सुंदरता देखते ही बनती है। वाक्य में सुंदरता शब्द क्या है? विशेषण, उसकी विशेषता। आगे देखेंगे, दिया गया चित्र दिया गया है आपको, इसके आधार पर आपको आगे के प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो अपन देखिए प्रश्न देखते हैं। चित्र दिखाए गए चित्र में कुल कितने पात्र व्यक्ति हैं? तो कुल देखिए चार पात्र व्यक्ति हैं। कितने व्यक्ति हैं? चार पात्र व्यक्ति हैं। तो इस तरह अपन इसका आंसर्स लिख देंगे, ठीक है ना। तो ये अपना कंप्लीट हो जाएगा। चित्र देखकर इनमें कौन सी घटना हो रही है अनुमान लगाइए। देखिए एक व्यक्ति है जिसके हाथ में मटका है, वह उसे साहूकार के पास लाया है। इस तरह अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चित्र का अवलोकन करके कोई कविता या कहानी बनाकर लिखे। तो अपन कहानी लिखेंगे। जैसे एक व्यक्ति को मटका मिला है, वह मटका लेकर साहूकार के पास गया। मटका खुलते ही व्यक्ति खुश हो गया क्योंकि मटके में सोने चांदी के सिक्के थे। इस तरह अपना एक क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मटके में क्या रखा होगा अनुमान लगाकर बताएं। तो देखिए मटके में सोने व चांदी के सिक्के होंगे। तो ये अपन ने कैसे बताया है? अनुमान लगा के। और भी कुछ हो सकता है, कह नहीं सकते। अगला क्वेश्चन है, हमें अपने देश के लिए क्या करना चाहिए? तो सरकार द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करना चाहिए। इस तरह अपने देश के नियमों का पालन अपन कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, पेड़ पौधों का हमारे पर्यावरण में क्या महत्व है, वह हमारे जीवन में किस प्रकार उपयोगी हैं? तो देखिए, पेड़ पौधों का हमारे पर्यावरण में बहुत महत्व है, क्योंकि पेड़ पौधों से हमें ऑक्सीजन प्राप्त मिलती है। क्या मिलता है? ऑक्सीजन। पेड़ पौधों से हमें फल व सब्जियां, लकड़ी आदि बहुत उपयोगी वस्तुएं मिलती हैं। तो इस तरह एक क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। जो अगला क्वेश्चन है, त्यौहार आने पर बच्चे खुश क्यों होते हैं, लिखिए। तो देखिए, त्यौहार आने पर बच्चे बहुत खुश होते हैं क्योंकि त्यौहार पर नए कपड़े व मिठाइयाँ और घरों की सजावट और भी बहुत कुछ होता है, इसलिए त्यौहार आने पर बच्चे खुश होते हैं। आगे देखेंगे अपन, आपकी शाला में आयोजित किसी एक दिन की बाल सभा का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। हमारी शाला में शनिवार के दिन बाल सभा का आयोजन होता है और बाल सभा में लड़के लड़कियां के बीच प्रतियोगिता होती है। उस दिन हम बहुत मस्ती करते हैं। इस तरह अपन एक दिन की प्रतियोगिता का मतलब बाल सभा का आयोजन लिख सकते हैं। यहाँ से देखिए, मैंने कहा था बाबा खंड बा भी अपन इसी में देखेंगे। तो यहाँ से प्रोजेक्ट का स्टार्ट होता है, वैसे ही आपको इसको भी भर लेना है। यहाँ पर अपना नाम डाल लेंगे, यहाँ पर आपकी कक्षा डाल लेंगे, यहाँ पर पिताजी का नाम, यहाँ पर शाला का नाम। चलिए चलते हैं। अब देखिए, अपने मित्रों के साथ कुछ खेल खेले होंगे, उन्हीं के आधार पर आपके द्वारा खेले जाने वाले खेलों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर नाम लिख देंगे, जैसे क्रिकेट, कैरम, फुटबॉल, सांप सीढ़ी, लूडो और भी जो गेम आपको पसंद हो वो यहाँ पर नीचे लिख सकते हैं, जैसे कबड्डी, खो खो और भी ज़्यादा गेम। आगे चलेंगे अपन। तो देखिए, आपके द्वारा खेले जाने वाले खेल की ढूंढ कर चिपकाएं या चित्र बनाएं। तो देखिए, यहाँ पर चित्र बना सकते हैं। यहाँ पर बैट बॉल बनाया हुआ है, यहाँ पर कैरम बोर्ड बनाया हुआ है, यहाँ पर फुटबॉल बनाया हुआ है। क्या बनाया हुआ? फुटबॉल, ठीक है ना। साफ नहीं दिख रहा था तो मैंने लिख दिया क्या बनाया, फुटबॉल। आगे देखिए, यहाँ पर हॉकी बनी हुई है, इसके बाद यहाँ पर पासा बना हुआ है। ऐसे ही आगे चलेंगे तो किन्हीं दो मनपसंद खिलाड़ियों के चित्र बनाकर चिपकाएं। तो यहाँ पर आपको चित्र बनाने के लिए नहीं किया कहा गया है, आप काट कर भी यहाँ पर चित्रों को चिपका सकते हैं। और कौन से चित्र चिपकाने हैं जो आपको खिलाड़ी पसंद हो। यहाँ पर मैंने नाम लिखा है जैसे धोनी और विराट। ज़रूरी नहीं है आपकी धोनी और विराट के चिपकाओ, आप यहाँ पर जो भी आपको खिलाड़ी पसंद हो उसका ही चित्र चिपकाना, ठीक है। आगे चलेंगे अपन। आगे है निम्नलिखित संकेतों के आधार पर वर्क पहेली को हल कीजिए। तो देखिए ये संकेत दिए गए हैं, इनके आधार पर आपको वर्क पहेली को हल करना है। तो क्या करिए, आप डायरेक्टली यहाँ पर हल कर लीजिए। ये हल मैंने किया हुआ है, आप इसको इस तरह से भर लीजिएगा, ठीक है ना। तो आपकी वर्क पहेली समाप्त हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर अपन ने पूरा वर्कशीट का सॉल्यूशन देख लिया है। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके सभी दोस्तों की मदद हो सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।